इस साल NTA की ग्रह दशा कुछ ठीक नहीं चल रही है। एक के बाद एक स्कैम अनवील होते जा रहे हैं। एक और पेपर लीक का खुलासा आया जो UGC NET परीक्षा, ये परीक्षा भी NTA ही ऑर्गेनाइज करती है। ट्यूसडे को इसका एग्ज़ाम हुआ था, दो शिफ्ट में हुआ था और एग्ज़ाम होने के तुरंत बाद this exam has been cancelled. क्यों? इंडियन जो साइबर क्राइम सेल है उन्होंने सजेस्ट किया कि भाई पेपर में कुछ कॉम्प्रोमाइज़ हुआ है और उसके बाद मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने इस पे एक्शन लिया और बोला कि भाई नया एग्जामिनेशन का शेड्यूल दिया जाएगा, फिर से एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा और इसकी जो पेपर लीक हुई है उसकी थरो सीबीआई जांच होगी। ठीक है, अच्छा ये तो बात हो गई UGC NET की। अब बोलोगे सर नीट का क्या होने वाला है, तो नीट पे भी मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने एक स्टेटमेंट दिया है। क्या स्टेटमेंट? बस इतना दिया कि एनी इंडिविजुअल या organisation found to be involve in this matter will face strict action. मतलब यहाँ पे मिनिस्ट्री re neet की बात नहीं कर रही है। मतलब अगर आपको re neet चाहिए तो आपका एक ही आसरा है, that is honourable Supreme Court. But यही काम अगर मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने रिजल्ट आने से पहले पब्लिश कर दिया रहता और फिर से re neet exam तभी करा दिया होता तो किसी भी इंसान को दुख नहीं होता उसका। बट अभी क्या है कि आप कोई भी फैसला दे दोगे सुप्रीम कोर्ट से तो भी एक तबका स्टूडेंट का हमेशा दुखी रहेगा। अगर आप re neet के लिए बोलते हो तो 650 प्लस नंबर वाले दुखी होंगे, अगर आप re neet के लिए नहीं बोलते हो तो 650 से कम नंबर वाले दुखी होंगे। मतलब सबके लिए जस्टिस नहीं हो सकता है इस केस में। बट खैर 8 जुलाई का इंतजार करते हैं और देखते हैं ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का क्या फाइनल जजमेंट आता है। जिन बच्चों के एक्चुअल ग्रीवियंसेस हैं बेटा, अभी भी आप रिट पिटीशन दायर कर दीजिए सुप्रीम कोर्ट में, वो सब पाइल अप होके 8 जुलाई को सुनी जाएगी। और इसकी जो सुनवाई है 8 जुलाई को, पहली हियरिंग यही है। और ये जो आपके सीजीआई हैं जस्टिस चंद्रचूड़, उनके द्वारा ही सुना जाएगा। तो काफ़ी सीरियसली इस पे कुछ ना कुछ तो एक्शन लिया जाएगा, या रिजल्ट रिपब्लिश होता है, काउंसलिंग पे स्टे आता है या रीनीट होता है, देखते हैं क्या होता है। बट अभी भी मैं वही चीज़ रिपीट करूंगा बेटा, रिजल्ट आने के बाद रीनीट के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। ये मेरा ओपिनियन नहीं है, ये स्टेटेड फैक्ट है। खैर 8 तारीख का इंतजार करते हैं और देखते हैं क्या होता है। UGC NET के बारे में आपको और जानकारी चाहिए या उसके बारे में आपका कुछ ओपिनियन है तो कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care, bye bye, have a great day, thank you.